नमस्ते दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लिवर की गंदगी को कैसे साफ़ कर सकते हैं। दोस्तों, लिवर हमारे शरीर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। लिवर हमारे खून को साफ़ करने से लेकर खाना डाइजेस्ट करने में भी हमारी मदद करता है। लेकिन आज की हमारी गलत आदतों के कारण लिवर ख़राब होने लगता है। जो लोग ज़्यादा तला हुआ खाते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा शराब और सिगरेट का सेवन करते हैं, उनका लिवर जल्दी ख़राब होने लगता है। इसके कारण लिवर में गंदगी इकट्ठी होने लगती है, क्योंकि लिवर की अच्छे से सफाई नहीं हो पाती, जिसके कारण हमारा लिवर अच्छे से काम नहीं कर पाता। इसकी वजह से हमारे पूरे शरीर में प्रॉब्लम्स होना स्टार्ट हो जाती हैं, क्योंकि लिवर के बिना हमारा शरीर कुछ भी काम नहीं कर सकता। हमारे शरीर के लिए लिवर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसलिए आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ जिसका सेवन करके आप अपने लिवर की अंदर से अच्छे से सफाई कर सकते हैं। इस घरेलू नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए एक गिलास गर्म पानी, एक चम्मच जैतून का तेल यानी ऑलिव ऑयल। जैतून का तेल लीवर को साफ करने के लिए बहुत काम आता है, क्योंकि जैतून का तेल लिपिड आधार प्रदान करके लीवर की सफाई करने में सहायता करता है, जिसके कारण लीवर शरीर से हानिकारक विषैले तत्वों को बाहर निकाल देता है। अपने लीवर की अच्छे से सफाई करने के लिए सुबह खाली पेट एक चम्मच ऑलिव ऑयल को एक गिलास गर्म पानी में डालकर पी लेना है। ऐसा सिर्फ तीन दिन तक आपको लगातार करना है। तीन दिन तक ऐसा करने से आपके लीवर की सारी गंदगी बाहर निकल जाएगी। आप पंद्रह दिनों में एक बार इसका सेवन जरूर कर लें। लेकिन दोस्तों, आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसका सेवन करने के दो घंटे तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि हम जो ये ऑलिव ऑयल ले रहे हैं वो आपके लीवर की अच्छे से सफाई कर पाए। ऐसा करने से आपके लीवर की सारी गंदगी दूर हो जाएगी और आपकी बहुत सी बीमारियां भी ठीक हो जाएंगी। दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।